ठुमक चलत रामचंद्र ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैंजनियाँ ठुमक चलत रामचंद्र भगवान राम की अभी वो अवस्था है ठुमक ठुमक कल चलते हैं लडखणा कर गिर जाते हैं फिर उठते हैं चलने का प्रयास करते हैं देखे ये भाव गाकर किस प्रकार दिखाये जा सकता है ठुमक चलत रामचंद्र ठुमक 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 चलत हां चलत ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैंजनियात ठुमक ठुमक चलत रामचंद्र किल किलात उठत धाय किल किलात उठत धाय गिरत भूमिलत पताय किल किलात उठत धाय गिरत भूमिलत पताय धाय माय गोदलेत धाय माय गोदलेत धाय माय गोदलेत दशरत की रनिया धूमक चलत रामचंद भूमक चलत रामचंद बाजत पैंजनिया धूमक चलत रामचंद वे धूमक चलत भूमक चलत भूमक चलत भूमक चलत पताय अरुन अधर वे धूम से अरुन अधर गोलत मृदू बचन मधूर वे धूम से सुंदर नासि का भीच सुंदर नासि का भीच लटकत लटक निया वे धूमक चलत रामचंद वे धूमक चलत रामचंद बाजत पैंजनिया धूमक चलत रामचंद मिवा मोतक रसाल मन भावे सोले हो लाल वे वा मोतक रसाल मन भावे सोले हो लाल और ले हो रुचर पान और ले हो रुचर पान कंचन जुन जुनिया धूमक चलत रामचंद भूमक चलत रामचंद बाजत पैंजनिया धूमक चलत रामचंद तुलसी दास अतियानन्द अतियानन्द निरखिके मुखार बिन्द तुलसी दास अतियानन्द निरखी के मुखार बिंद गोस्वामी तुलसी जाज जी भगवान राम के मुख की तुलना किसी वस्तु से करना चाहती अनि कोई कभी होता तो कह देता भगवान राम के मुख जैसा कमल है या चंद्रमा है या सूर है किसी पी तेज वस्तु या सुन्दर वस्तु से तुलना कर देता लेकिन गोस्वामी तुलसी जाज जी को कोई ऐसी वस्तु नजर ही नहीं आ रही जिससे वो भगवान राम के मुख की तुलना करें बहुत सोचा अन्त में हार कर यही कह दिया कि भगवान राम के मुख जैसा किवल भगवान राम का ही मुख है और कुछ नहीं तुलसी दास अतियानन्द तुलसी दास अतियानन्द निरखी के मुखार बिंद रगुवर की छविसामान रगुवर की तुलसी दास अतियानन्द छविसामान रगुवर मुख बनियान ठुमक चलत राम चंद्र बाजत पैंजनियान ठुमक चलत राम चंद्र ठुमक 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 चलत राम चंद्र बाजत पैंजनियान ठुमक चलत राम चंद्र बाजत पैंजनियान ठे बाजत पैंजनियान ठे बाजत पैंजनिया रे बाजत पैंजनिया खुमक चलत राम चंद्र बाजत पैंजनिया खुमक चलत राम चंद्र खुमक ढूमक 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 चलत राम चंद्र बाचत पैंजनिया खुमक चलत राउं चलत राउं चलत राउं